ओके, तो आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे pc build under sixty thousand के बारे में। मतलब साठ हज़ार रुपए के अंदर हम लोग जो pc build आज करने वाले हैं, ये पीसी जो होगा ना इंटेल के आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन के साथ होगा। इसके अंदर मैं आपको Graphics Card जो बताऊंगा वो G T X sixteen fifty आप यूज़ कर सकते हो, या फिर आपको रेडियन का R X sixty five hundred X T या फिर R S sixty four hundred ये Graphics Card आप इस्तेमाल कर सकते हो। वैसे तो आज की बिल्ड के अंदर मैंने Graphics Card भी लिया है, तो अगर आपको साठ हज़ार रुपया के अंदर में पूरा साठ हज़ार भी नहीं लगेगा, बहुत कम प्राइस में मैं आपको बिल्ड करके दूंगा। एंड इस बिल्ड के अंदर आपको एक चौबीस इंच का monitor, R G B keyboard mouse and पाँच सौ जी बी का N V M E M dot two S S D भी देखने को मिलेगा। Full setup pc build होने वाला है। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग पहली बार हमारे चैनल में आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि हमारे चैनल के अंदर ऐसे ही लैपटॉप और पीसी रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलते रहते हैं। तो चलिए गाइस आज के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो देखो, मैं एक बात सबसे पहले बता दूं, बहुत सारे लोग हार्ड ड्राइव इस्तेमाल करते हैं pc build के अंदर, क्योंकि हार्ड ड्राइव का प्राइस बहुत चीप होता है as compare as M dot two S S Ds. But hard drive आप इस्तेमाल मत करना, क्योंकि आज के बिल्ड के अंदर भी हम लोग एक M dot two S S D का ही इस्तेमाल करेंगे as a primary storage. But जो हार्ड ड्राइव है ना, उसको इस्तेमाल करने के बाद मैंने खुद भी एक हार्ड ड्राइव इस्तेमाल किया था, वो कौन सा कंपनी है उसका नाम नहीं लूंगा। बाकी आप भी हार्ड ड्राइव को इस्तेमाल मत करो, क्योंकि दस साल पुराना टेक्नोलॉजी है और अभी दो हज़ार तेईस में आके आप अगर ये दस ग्यारह साल पुराना टेक्नोलॉजी का हार्ड ड्राइव अपने नए gaming pc पे लगाते हो तो यार ये चीज़ थोड़ा बुरा लगता है, इसका इस्तेमाल मत करना। तो चलिए सबसे पहले फर्स्ट कंपोनेंट के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने प्रोसेसर जो इस्तेमाल किया उसके बारे में बात करते हैं। मैंने आज इस बिल्ड के अंदर एकदम लेटेस्ट दो हज़ार बाईस में लॉन्च हुआ गया एक आई फाइव का ट्वेल्व जेन प्रोसेसर इस्तेमाल किया है आज के pc build के अंदर। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ इंटेल की तरफ से आने वाला इंटेल का i five twelve four hundred F ये वाला प्रोसेसर इस्तेमाल किया है। और इस प्रोसेसर के अंदर ना वही सिक्स कोर ट्वेल्व थ्रेड मिलता है। ये जो आर्किटेक्चर के ऊपर बेस्ड है ना, ये बहुत अच्छा है। इलेवन एन एम आर्किटेक्चर के ऊपर बेस्ड किया गया इसको। एंड इंटेल ने इसके ऊपर जो काम किया है ना, ज़्यादातर राइजन के प्रोसेसर इसके सामने बीट हो जाते हैं। सो इसी वजह से मैंने बजट के अंदर रहते हुए इस वाले प्रोसेसर को चूज़ किया, क्योंकि आप जो भी काम करना चाहते हो, फोर के एडिटिंग बताओ या फिर गेमिंग करना चाहते हो, सारे चीज़ आप इस वाले प्रोसेसर से कर सकते हो। बाकी बता दूं two point five zero gigahertz तक का इसका बेस क्लॉक स्पीड देखने को मिलेगा and four point four zero gigahertz तक का इसका मैक्सिमम क्लॉक स्पीड देखने को मिल जाएगा। इंटरेस्टिंगली ये वाला जो प्रोसेसर है ये सपोर्ट करता है D D R five RAM को, जो कि अड़तालीस सौ मेगाहर्ट्ज़ पर रन करते हैं। सो आप चाहो तो बाद में जाके अपने मदरबोर्ड में D D R five RAMs को भी इंस्टॉल कर सकते हो। मदरबोर्ड कौन सा लेंगे आगे जाके बताते हैं। खैर बता दूं ये वाला जो प्रोसेसर है ये आपको मिल जाएगा एल जी ए सत्रह सौ सॉकेट के साथ। और प्राइसिंग के बारे में बात की जाए भाई, बहुत ही कम प्राइस में आपको अमेजॉन पे मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ पंद्रह हजार चार सौ पैंतालीस रुपया में अभी अमेजॉन पे बिक रहा है। और कभी कभार ना ये प्राइस गिरता है, कभी कभार ऊपर जाता है, तो ये आज का करंट प्राइस बता रहा हूँ। हो सके तो बहुत जल्दी परचेस कर लेना, और ज़्यादा लेट करोगे प्राइस इंक्रीज डिक्रीज होता रहता है, अपने हिसाब से देख लेना। वैसे पंद्रह हज़ार में बहुत बेस्ट डील है।
Link in description below, check out right now. So guys finally जो motherboard हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं आज की बिल्ड के अंदर, ये एक एल जी एस सत्रह सौ सॉकेट वाला motherboard है। आज के बिल्ड के अंदर हम लोग जो motherboard इस्तेमाल कर रहे हैं ये ASUS की तरफ से आने वाला ASUS का Prime H six ten M E D four motherboard है। ये एक माइक्रो ए टी एक्स motherboard है और इसके अंदर आपको बहुत सारे अच्छी अच्छी चीजें देखने को मिलता है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप motherboard को तो देख लो, ये वाला motherboard L G S सत्रह सौ सॉकेट में आता है, dual M dot two slot देखने को मिल जाएगा। फ्यूचर में जाके अगर स्टोरेज का नीड हुआ आपको साटा पोर्ट्स तो मिल रहा है जिसमें आप हार्ड ड्राइव कनेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा दो एम डॉट टू स्लॉट है जिसमें आप M dot two S S D लगा के बड़े आराम से अपने पीसी में काम कर सकते हो, कोई दिक्कत आपको फ्यूचर में स्टोरेज रिलेटेड नहीं होगा। इसके अलावा ये जो motherboard है आठ जी बी हेडर के साथ आता है, आपको यहाँ पे दो Ram स्लॉट भी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे ओवरऑल अगर बात की जाए ना, आपको ये motherboard का जो हीट सिंक है, लुकिंग है, देखने में बहुत अच्छा है। एंड इस motherboard को आप बड़े आराम से परचेज कर सकते हो क्योंकि ASUS की तरफ से आपको यहाँ पे ब्रांड वारंटी भी तीन साल का देखने को मिल जाता है। ASUS के आफ्टर सेल सर्विस बहुत अच्छे होते हैं, इसको लेके ज्यादा बात ना करेंगे। आ, सीधे प्राइस के बारे में बात की जाए तो ये वाला जो motherboard है आपको सात हजार नौ सौ चौरानवे रुपया में Amazon पे देखने को मिलता है। मेरे ख्याल से one of the best deal है। सो, आज की बिल्ड के अंदर हम लोगों ने जो Ram इस्तेमाल किया है वो Ram एक बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज वाला Ram है। ये D D R four RAM है, D D R five RAM नहीं है, क्योंकि देखो मेरे ख्याल से बजट में रहते हुए D D R four RAM ही बहुत ज़्यादा अच्छे चलते हैं। और मैंने इनफैक्ट मेरे पीसी के अंदर भी यही वाले Ram इंस्टॉल करके रखे हैं सोलह जी बी के, और इसका वीडियो भी मैंने ऑलरेडी बना के रखा है, आपको शायद पता चल चुका होगा। मैं बात कर रहा हूँ XPG की तरफ से आने वाला XPG का ADATA GAMMIX D thirty RAM के बारे में। ये एक D D R four RAM है जो कि बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज में रन करता है। लुकिंग आप देख सकते हो, गेमिंग टाइप का लुक देता है और ओवरक्लॉक कर सकते हो। पाँच साल का ब्रांड वारंटी देखने को मिल जाएगा। हीट सिंक अच्छा है, दिखने में तो भाई बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आप पीसी में लगाते हो बहुत अच्छा लगेगा। एक Ram स्लॉट में एक स्टिक का इस्तेमाल किया आज के बिल्ड के अंदर, बाद में जाके फ्यूचर में और एक ये खरीद के आप लगा सकते हो। प्राइसिंग के बारे में बात की जाए तो ये वाला Ram आपको मिलेगा दो हज़ार उनतीस रुपया में। दोस्तों ये जो Ram है ओवरक्लॉकेबल है और मैंने ओवरक्लॉक ऑलरेडी करके रखा है। कैसे इसको इंस्टॉल करते हैं अपने पीसी के अंदर मैंने ऑलरेडी इस वीडियो को तैयार करके रखा है। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा तो आई बटन में लिंक देता हूँ, जाके देख लेना इस वाले Ram को कैसे इंस्टॉल करना है, आपको पूरे डिटेल्स मिल जाएंगे। वैसे अगर इस Ram को आप लोग चेकआउट करना चाहते हो, कहीं ढूंढने का जरूरत नहीं, डिस्क्रिप्शन में सारी चीजों का लिंक आपको मिल जाएगा। अब हम लोग बात करेंगे स्टोरेज के बारे में। दोस्तों स्टोरेज एक ऐसा चीज होता है जो कि पीसी को पूरा ऑपरेट करने में मदद करता है। स्टोरेज के बिना पीसी आप नहीं चला पाओगे क्योंकि उसके अंदर इंस्टॉल करना है हमें विंडोज। सो, इन सारी चीजों को देखते हुए हमने एक ultra fast S S D choose किया है। मैं जो एस एस डी चूज किया एक M dot two S S D है P C I Gen three का, यह आता है डब्ल्यू डी की तरफ से, डब्ल्यू डी का latest launch S N five seventy. इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रखा था, अगर आप लोगों ने नहीं देखा आई बटन में लिंक देता हूँ, जाके देख लेना। ये एक फाइव हंड्रेड जी बी का N V M E M dot two S S D है जो कि P C I Gen three series के अंदर आता है। और ये वाला एस एस डी भाई देख सकते हो बहुत ही अच्छा है। यहाँ पर आपको रीड एंड राइट स्पीड बहुत ही अंतर देखने को मिलेगा, लाइक अदर एस एस डी से पैंतीस सौ एम बी पी एस का स्पीड आपको रीड में मिलेगा एंड राइट में यहाँ पे आपको मिलेगा बारह सौ M B P S पर सेकंड का।
सो, ये वाला एस एस डी का रीड एंड राइट स्पीड ना बहुत फ़र्क देता है अदर एस एस डी से। एंड यहाँ पे आपको मिलेगा एक बहुत ही बेटर हीट सिंक, आप देख सकते हो ऊपर में पूरा हीट सिंक से ढका हुआ है। एंड आपको यहाँ पे पाँच ईयर तक का वारंटी दे रहा है डब्ल्यू डी। डब्ल्यू डी पाँच साल का वारंटी दे रहा है। ज़्यादातर जो एस एस डीज आते हैं तीन साल की वारंटी लेके आते हैं। सो इस चीज़ को ध्यान रखना, आपको दो साल का ज़्यादा वारंटी मिल रहा है। खैर प्राइसिंग के बारे में बात की जाए तो ये वाला एस एस डी आपको मिल जाएगा अमेजॉन पे अट्ठाईस सौ नब्बे रुपया के आसपास में। दोस्तों आपको बहुत ही अच्छे प्राइस में मिल रहा है और पाँच साल का वारंटी है, इस चीज़ को ध्यान रखना। इन सारी चीज़ों को चलाने के लिए हमें ज़रूरत पड़ता है एक पावर सप्लाई यानी कि पी एस यू का। तो आज के बिल्ड में भी हमें पी एस यू चाहिए। कौन सा पी एस यू मैंने चूज किया, क्योंकि साठ हज़ार रुपया में एक Graphics Card भी है आज के बिल्ड के अंदर, मैं आगे जाके बताता हूँ। खैर Graphics Card, मॉनिटर एंड हमारे प्रोसेसर को, मदरबोर्ड को चलाने के लिए हमें एक अच्छा पी एस यू चाहिए। इस जगह पे आके बहुत लोग गलती करते हैं, चीप क्वालिटी के पी एस यू खरीद लेते हैं। ऐसा बिल्कुल मत करो, बाद में जाके आपके सारे कंपोनेंट्स जल जाएंगे। सो दोस्तों आज की बिल्ड के अंदर हम लोगों ने जो पी एस यू इस्तेमाल किया, ये Ant Esports की तरफ से आने वाला Ant Esports का F B five fifty B। ये जो पी एस यू है ना, ये अस्सी प्लस ब्रोंज सर्टिफाइड है। मतलब आपको इसके अंदर ब्रोंज सर्टिफिकेशन मिल रहा है जो कि पावर एफिशिएंसी करता है। लाइक पचासी परसेंट तक का पावर एफिशिएंसी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। ये वाला पावर सप्लाई एक गेमिंग पावर सप्लाई है। यहाँ पे ब्लैक थीम आपको मिलेगा, पूरे वायर जो है ब्लैक ब्लैक कलर के है। एक सौ बीस एम एम का एक साइलेंट फैन मिल जाएगा जिससे नॉइस आपको बहुत कम देखने को मिलेंगे। पाँच सौ पचास वाट के साथ आता है। आपको यहाँ पे तीन साल का ब्रांड वारंटी भी Ant Esports दे देता है। ओवरऑल प्राइसिंग के बारे में बात की जाए तो ये आपको सिर्फ और सिर्फ टू नाइन एट नाइन रुपया में अमेजोन पे देखने को मिल जाएगा। बहुत ही कम प्राइस में पचासी परसेंट का आपको एक एफिशिएंसी मिल रहा है, इस चीज़ को ध्यान रखना, और तीन साल का वारंटी भी है। सो मेरे ख्याल से इससे ज़्यादा बेटर पी एस यू आपको कभी नहीं मिलेगा। बाद में फ्यूचर में जाके आप चाहो तो एक थर्टी फिफ्टी टी आई जैसे Graphics Card को भी इस पीसी के अंदर इंस्टॉल कर सकते हो। फाइनली हम लोग बात करेंगे एक घर के बारे में। घर का मतलब एक पीसी का कैबिनेट। जी हाँ, सारी चीज़ों को खरीदने के बाद आपको वहां पर ही सजाना पड़ता है कैबिनेट के अंदर, इसीलिए मैं इसीलिए मैं कैबिनेट को घर बोलता हूँ हर वक्त। सो, आज के बिल्ड के अंदर हम लोगों ने जो कैबिनेट इस्तेमाल किया है, ये कैबिनेट एक बहुत ही बेहतरीन कैबिनेट है और इस कैबिनेट के अंदर आपको वो हर फीचर्स देखने को मिल जाएंगे जो कि एक गेमिंग पीसी में चाहिए। ये कैबिनेट आता है चिप्ट्रॉनिक्स की तरफ से आने वाला, चिप्ट्रॉनिक्स का एक्स सिक्स टेन बी नाम से। ये cabinet micro A T X, mini A T X या फिर नॉर्मल ए टी एक्स motherboard, हर तरीके का मदरबोर्ड आप इसके अंदर लगा सकते हो। यहाँ पे मेटल बॉडी देखने को मिल जाएगा, साइड में ग्लास पैनल है, बैक में आपको रेयर साइड में मिलेगा एक वन ट्वेंटी एम एम का साइलेंट फैन और ये नॉन आर जी बी fan है। आपको यहाँ पे मिल जाएगा एक पी एस यू श्राउड, साथ ही साथ आपको सारे बटन्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे। आप चाहो तो बड़े आराम से अपने मदरबोर्ड को यहाँ पे लगा के एक्स्ट्रा फैंस वगैरह सारा कुछ इंस्टॉल कर सकते हो और सामने आपको आर जी बी स्ट्राइप्स भी देखने को मिलेंगे।
जो कि चिपट्रॉनिक्स की तरफ से आता है। प्राइसिंग बहुत ही कम है इसका, दो हज़ार दो सौ अस्सी रुपया में आपको अमेजोन पे देखने को मिल जाएगा, बहुत ही कम प्राइस में मिल रहा है। और मेरे ख्याल से Cabinet पे उतना खर्चा नहीं करना चाहिए, क्योंकि देखो अच्छा दिखने वाला Cabinet होना है बस। बहुत सारे लोग तो दस हज़ार बीस हज़ार की Cabinet ही ले लेते हैं, ऐसा गलती आप लोग मत करना, अलग कंपोनेंट पे पैसा डालो, मेरे ख्याल से अच्छा रहेगा। वैसे इससे बेस्ट Cabinet आपको मार्केट में अभी के टाइम पे नहीं मिलेगा। अब गाइस यहाँ पे ना एक किस्सा हो चुका है, मतलब Graphics Card जो है हम लोगों ने चूज किया है, यहाँ पर थोड़ा सा मतलब आपको कंफ्यूजन हो सकता है, क्योंकि आज के बिल्ड में हम लोगों ने जो Graphics Card इस्तेमाल किया वो आप अपने हिसाब से विचार करोगे आपको कौन सा लेना है, क्योंकि मनी आपका है, आप कितना पैसा दे सकते हो, साठ हज़ार के अंदर में रहोगे या थोड़ा सा ऊपर जा सकते हो, ये आपके हिसाब से है। वैसे तो साठ हज़ार के अंदर में भी आपको Graphics Card मिलेगा। चलो यहाँ पर मैंने पहला जो Graphics Card सिलेक्ट किया आज के बिल्ड के अंदर, ये आता है एनवीडिया की तरफ से आने वाला एनवीडिया का क्वाड्रो टी फोर हंड्रेड। ये G D D R six का Graphics Card है। यहाँ पर आपको एक सिंगल फैन मिल जाएगा, लो प्रोफाइल Graphics Card है, बहुत ही हल्का फुल्का है, बट यहाँ पे आपको थ्री एटी थ्री का कूडा कोड देखने को मिल जाता है, four G B V RAM के साथ आता है। इसे आप टू मिनी पोर्ट के द्वारा दो मॉनिटर्स बड़े आराम से चला सकते हो। एंड इस वाले Graphics Card को मैंने चूज क्यों किया, क्योंकि इसका कूडा कोर बहुत ज्यादा है और इससे आप ये आर टी एक्स सीरीज का है, सबसे बड़ी बात तो यह है, ठीक है, जी टी एक्स सीरीज का नहीं, आर टी एक्स सीरीज का ये Graphics Card है। और अभी के टाइम में इस Graphics Card से बहुत सारे लोग गेमिंग, एडिटिंग वगैरह करते हैं, ठीक है। आपका बजट अगर बहुत कम है तो आप इसके ऊपर जा सकते हो। अमेजॉन पे इसका प्राइस देखने को मिल जाएगा बारह हजार पचास रुपया के आसपास में, एंड बहुत ही अच्छा Graphics Card है, अभी आपको स्टॉक में मिल जाएगा। नेक्स्ट जो Graphics Card है ये भी एनवीडिया की तरफ से आने वाला एनवीडिया का G T X sixteen fifty graphics card है, जो कि पर्सनली मैं इस्तेमाल करता हूँ। एंड ये वाला Graphics Card अभी बहुत कम प्राइस में अमेजॉन पे देखने को मिल रहा है। मैं बात कर रहा हूँ Zotac की तरफ से आने वाला Zotac का G T X sixteen fifty graphics card. ये Graphics Card भी G D D R six variant के साथ आता है। आपको यहाँ पे थोड़ा बड़ा फैन देखने को मिल जाएगा, एक ही फैन है बट सिंगल फैन बड़ा मिलता है। पिछले वाले Graphics Card में छोटा फैन था क्योंकि वो लो प्रोफाइल था तो आपको कॉम्पैक्ट मिलते थे, बट इसमें बड़ा फैन है एंड सिंगल फैन मिल जाता है। G D D R six के साथ फोर जी बी वी RAM है एंड जी टी एक्स का सिक्सटीन फिफ्टी जो Graphics Card है इसमें कूडा कोर्स भी आपको बहुत अच्छे मिल जाते हैं। सो मेरे ख्याल से पिछले वाले से ये वाला थोड़ा सा बेटर होगा। सो आप इसको चेकआउट कर सकते हो अगर आपका पैसा थोड़ा ज़्यादा है, क्योंकि इसमें आप ओवरक्लॉकिंग भी कर सकते हो, जो कि मैंने भी अपने Graphics Card में करवा के रखी है। मेरे पीसी में जी टी एक्स का सिक्सटीन फिफ्टी है। सो इसके प्राइसिंग के बारे में बात की जाए तो चौदह हज़ार बीस रुपया के आसपास में आपको अमेजोन पे देखने को मिल जाएगा। बहुत ही ग्रेट डील है, आप चेकआउट कर सकते हो। नेक्स्ट Graphics Card के बारे में बात की जाए तो ये ASUS की तरफ से आने वाला ASUS का R X sixty four hundred graphics card है। ये भी वही same G D D R six के साथ आता है, four G B dual fan, R G B stripe भी आपको इसके अंदर मिल जाता है, जो कि इसके अंदर थोड़ा सा मतलब एक बेटर थिंग है, आ, आपको थोड़ा सा आर जी बी मिल जाएगा इसको चलाने के बाद आप देख पाओगे। एंड इसमें ना डुअल फैन है, बड़े बड़े फैन है, छोटे छोटे नहीं है। सो ये थोड़ा सा डिफरेंस पैदा करता है, थोड़ा बेटर कूलिंग आपको मिलेगा। एंड ये R X sixty four hundred वही आप G T X sixteen fifty जैसे ही परफॉर्मेंस निकाल के दे देते हैं। मेरे ख्याल से इसको भी आप चेकआउट कर सकते हो अगर आपको ए एम डी का Graphics Card चाहिए। इसका प्राइसिंग थोड़ा सा हाई है, ये आपको मिल जाएगा बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया में अमेजोन के आसपास में।
एंड लास्ट और एक Graphics Card को मैं रिकमेंड करूंगा, मुझे पता है कोई नहीं खरीदेगा इसको, बट ये भी बहुत कम प्राइस में मिल रहा है। मैं बात कर रहा हूँ सफायर के तरफ से आने वाला सफायर का sixty five hundred X T, ये वाला Graphics Card भी वही सेम आपको six G D D R six के साथ मिलता है, four G B V RAM है। यहाँ पर भी आपको वही डुअल फैन देखने को मिल जाता है। बेटर कूडा कोड थोड़ा बेटर इसमें आपको मिलेगा क्योंकि ये एक्स टी वेरिएंट के अंदर आता है। एंड सफायर की तरफ से यहाँ पे आपको बहुत सारे अलग अलग मतलब ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिल जाएंगे। And sixty five hundred X T sixty four hundred से बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस निकाल के देता है, ये जाहिर सी बात है। प्राइसिंग थोड़ा सा इसमें ज़्यादा है क्योंकि अमेजोन पे आपको चौदह हज़ार नौ सौ चौरानवे रुपया में ये देखने को मिलता है। अब Graphics Card कौन सा चूज करोगे मैं आगे जाके बताता हूँ, अपने प्राइस के हिसाब से चूज करना। ये चार Graphics Card आज के बिल्ड के अंदर हम लोग इस्तेमाल करेंगे। आप जो भी बिल्ड करना चाहते हो इन चारों में से एक को पिक करना आपके प्राइस के हिसाब से। I hope आपको समझ में आ गया। पहले हम लोग मॉनिटर के बारे में बात करेंगे। ये एक बहुत ही बेहतरीन मॉनिटर है जो कि मैंने आज की बिल्ड में चूज किया। ये बेनक्यू की तरफ से आने वाला बेनक्यू का प्रोफेशनल चौबीस इंच वाला I P S monitor है जो कि साठ हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को लेके आता है। I P S display देखने को मिल जाएगा, H D M I, V G A port, T U V L nine का सपोर्ट। इंटरेस्टिंगली यहाँ पे आपको आ, मिलता है हंड्रेड परसेंट का colour gamut and real line का सपोर्ट, मतलब आंखों में दिक्कत नहीं होगा। ये एक प्रोफेशनल है, अगर आप वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो, गेमिंग करना चाहते हो, सारा कुछ आप इससे कर सकते हो। फ्लिकर फ्री है, ए एम डी का फ्री सिंक भी मिल जाएगा। अगर आप ए एम डी के जो रेडियन सीरीज के Graphics Card मैंने बताया उनको चूज किया तो मॉनिटर में फ्री सिंक भी आपको देखने को मिल जाएगा। प्राइसिंग के बारे में बात की जाए तो अभी बहुत ही कम प्राइस में अमेजोन पे आपको देखने को मिल जाएगा। सिर्फ और सिर्फ नौ हज़ार चार सौ नब्बे रुपया के आसपास में आपको अमेजोन पे मिलेगा बेनक्यू का प्रोफेशनल चौबीस इंच वाला I P S monitor. मैं हर वक्त एक ही कीबोर्ड माउस के बारे में बताता हूँ हर बिल्ड के अंदर, क्योंकि इससे कम प्राइस में इससे अच्छा कुछ भी चीज आपको नहीं मिलेगा। ये जेब्रॉनिक्स की तरफ से आने वाला, जेब्रॉनिक्स का जेब ट्रांसफॉर्मर वाला मेटल बॉडी के साथ आने वाला एक कीबोर्ड माउस कॉम्बो है। यहाँ पर जो माउस मिलता है सिक्स बटन के साथ आता है। डी पी आई यहाँ पे बत्तीस सौ का आप सेट कर सकते हो। माउस में ही डेडिकेटेड डी पी आई button मिलता है। सिक्स बटन आपको मिलेंगे गेमिंग के लिए, साथ ही साथ दोनों में ही ब्रेडेड वायर देखने को मिलता है। जो कीबोर्ड है आपको मेटल बॉडी के साथ मिलता है। आपको एंटी घोस्टिंग की भी आपको एंटी घोस्टिंग की वगैरह मिल जाएगा। आप ब्रीदिंग मोड में अपना जो लाइट है उसको चेंज कर सकते हो, आर जी बी वगैरह चलते रहते हैं। एंड बहुत अच्छा एक कीबोर्ड माउस कॉम्बो है। प्राइसिंग इसका बहुत एग्रेसिव है, तेरह सौ तीस रुपया में आपको अमेजोन पे मिल जाएगा। अभी हम लोग टोटल कॉस्ट के बारे में बात करेंगे, थोड़ा ध्यान से सुनना ये चीज़, जो लोग सीरियस बिल्ड करने वाले हो उनको बता रहा हूँ मैं ये बात। आ, टोटल जो चीज़ें है Graphics Card छोड़ के आपको टोटल खर्चा आएगा चौवालीस हज़ार एक सौ चौवन रुपया Graphics Card को छोड़ के। अभी मैं Graphics Card के बारे में बता रहा हूँ, सारी चीज़ लेने के बाद ये सारी चीज़ सिर्फ Graphics Card को छोड़ के चौवालीस हज़ार एक सौ चौवन रुपया। अगर आप क्वाड्रो वाला Graphics Card चूज करते हो तो आपको छप्पन हज़ार चार सौ तिरानवे रुपया में पूरा बिल्ड हो जाएगा, साठ हज़ार भी नहीं लगेगा, ठीक है, क्वाड्रो का अगर टी फोर हंड्रेड लेते हो। नेक्स्ट आप लोग अगर Zotac का G T X sixteen fifty लेते हो तो अट्ठावन हज़ार एक सौ चौहत्तर रुपया आपको लगेगा साठ हजार रुपया नहीं लगेगा अगर आप G T X sixteen fifty Zotac का लेते हो। एसूस वाला अगर आप लेते हो dual fan R X sixty four hundred सत्तावन हजार एक सौ तिरपन रुपया लगेगा, ठीक है। ये भी बहुत कम है, साठ हजार से नीचे में ही है। एंड अगर आप सफायर वाला लेते हो जो कि सबसे ज़्यादा प्राइस में बिक रहा था, मैं बताया चार Graphics Card के बारे में, यह आपको सिर्फ और सिर्फ fifty nine thousand one hundred and forty eight रुपया में देखने को मिल जाएगा। सो साठ हज़ार रुपया नहीं देना पड़ रहा है। साठ हज़ार रुपया के अंदर में एक बहुत ही तगड़ा पीसी बिल्ड है। जो Graphics Card आप लेना चाहते हो सारे Graphics Card, सारे कंपोनेंट्स के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप अपने हिसाब से बिल्ड करना, आपको क्या काम करना है ये तो आप ही खुद जानते हो। बाकी सारे कंपोनेंट्स जेन्युइन है, सारे लिंक्स नीचे है, कहीं जाने का ज़रूरत नहीं, वहाँ से ही आप ऑर्डर कर सकते हो लिंक्स पे क्लिक करके।